नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूं। कांग्रेस में घमासान मचा हुआ है। राहुल गांधी ने अभी तक अपने इस्तीफा वापस नहीं लिया है और उनकी विकल्प की खोज हो रही है। उसमें अलग-अलग विकल्पों पर बात हो रही है, कार्यकारी अध्यक्ष से लेकर के ग्रुप बनाने तक। लेकिन इस बीच लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद यूपी को लेकर के जो समीक्षा बैठकें हो रही है, उसको लेकर के पार्टी में गुटबाजी एकदम खुल करके सामने आ गई है। Jyotiraditya Scindia ने लखनऊ में जो बैठक की, उस बैठक में बड़े नेता पहुंचे ही नहीं। कानपुर से श्री प्रकाश जायसवाल नहीं आए, फर्रुखाबाद से चुनाव लड़ने वाले सलमान खुर्शीद नहीं आए, इसी तरह से और कई बड़े नेता नहीं आए। और बैठक में जो पहुंचे भी, उन्होंने साफ-साफ संगठन, गुटबाजी और हार के अलग-अलग कारण गिनाए, जिसका कि जवाब प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर के पास नहीं था। आपको बता दें कि राज बब्बर प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे चुके हैं, इसके बावजूद अभी वो हैं क्योंकि उनका इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ है। राज बब्बर पे आरोप ये लग रहा है कि उन्होंने कांग्रेस को मजबूत करने के लिए संगठन को निचले स्तर तक मजबूत किया ही नहीं। हर बार आ, मतलब वो हमेशा इस मोड में रहे जैसे कि उन्हें प्रदेश अध्यक्ष पद छोड़ना है। बीच में भी उन्होंने पहले भी जो है आ, आ, पद को छोड़ने का पेशकश की थी। आ, इसी दौरान क्या हुआ कि Jyotiraditya Scindia ने जो दिल्ली में बैठक की थी और रायबरेली में जो बैठक किया था सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी ने, तो प्रियंका गांधी ने जो बैठक की थी उसमें तो फिर भी मंथन हुआ कि आगे क्या किया जा सकता है। प्रियंका गांधी को यूपी का सीएम कैंडिडेट बनाने की बात चली। खुद प्रियंका गांधी ने लोकसभा चुनाव के दौरान जो है वो आपको वीडियो जो उनका वायरल हुआ था याद होगा कि 2022 की तैयारी कीजिए, साफ साफ इशारा था। और राहुल गांधी भी इशारा कर चुके हैं कि प्रियंका गांधी उनकी तरफ से सीएम की कैंडिडेट हो सकती हैं। वहाँ तक तो बात ठीक है कि प्रियंका गांधी यूपी के लिए, और ये भी कांग्रेस ने स्पष्ट कर दिया कि अब वो कोई गठबंधन करके यूपी में चुनाव नहीं लड़ेगी। लेकिन जो दिल्ली में Jyotiraditya Scindia ने आ, मीटिंग की, Jyotiraditya Scindia पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रभारी थे महासचिव होते हुए, और पूर्वी उत्तर प्रदेश के प्रभारी आ, प्रियंका गांधी थी। उस बैठक में इतना हंगामा हुआ कि मारपीट की नौबत आ गई। आ, आ, कांग्रेस के पूर्व विधायक रहे हैं के के शर्मा, उन्होंने एकदम सीधा सीधा आरोप लगाया कि गुलाम नबी आज़ाद ने ऐसा कैंडिडेट दिया गाजियाबाद से डॉली शर्मा को कि जिसका कोई जनाधार था ही नहीं, और उन्होंने गुलाम नबी आज़ाद को सीधे घेरा। Jyotiraditya Scindia ने जब मना किया नाम लेकर के आरोप लगाने से, तो वो Jyotiraditya Scindia पे ही बरस पड़े। ऐसे ही और कई सीटों को लेकर के जब वो मंथन कर रहे थे तो नेताओं ने ये कहा कि आप सच सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, तो फिर आपको हकीकत पता कहाँ से चलेगी। इस तरह से उन्होंने जो दो बैठकें की हैं, एक दिल्ली में और एक लखनऊ में, उसका आउटपुट ये है कि उनकी बात कोई नहीं सुन रहा है और सभी आरोप लगा रहे हैं। जबकि जो प्रियंका गांधी ने मीटिंग की रायबरेली में, उसमें जो है बातें सुनी गई।
हाँ, एक बात जरूर हुआ है कि लखनऊ से लेकर के दिल्ली तक की बैठकों में प्रियंका गांधी को 2022 में सीएम कैंडिडेट बनाने की बात हुई और ये हुआ कि हर हाल में अभी से घोषित कर दिया जाए ताकि उसी हिसाब से तैयारी हो। कांग्रेस ने अभी, अभी से ही बूथ स्तर पे कार्यकर्ताओं को, आ, आ, कार्यकर्ताओं से तैयारी करने के लिए कह दिया है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि जिस पार्टी में इतनी गुटबाजी हो, इतनी गुटबाजी हो कि एक महासचिव और प्रभारी महासचिव को कोई सुनने को तैयार ही नहीं है, गुलाम नबी आज़ाद पे सीधा सीधा आरोप लग रहा है, वो कांग्रेस यूपी में अकेले खड़ा कैसे होगी और कैसे वो चुनाव लड़ेगी। अब ये देखने वाली बात है कि अभी आ, टाइम है उसमें लगभग ढाई साल का, ढाई साल का टाइम है कि इतने में कांग्रेस कैसे अपने को तैयार कर पाती है और क्या वो प्रियंका गांधी को यूपी का सीएम कैंडिडेट घोषित करती है। यदि पहले से ही घोषित करके तैयारी करेगी तो निश्चित रूप से उसका असर पड़ेगा। देखते हैं, जो भी आगे अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।